आज मुंबई पुलिस की और से एक टीम मेरे पास आई थी 23 मई 2021 को महाराश्ट्र में हुए तबादले घोटा लेके कागजातों को मैंने केंद्रे ग्रह सचीव को सौपा था एक प्रेस कॉन्फरंस की थी उसमें कवरिंग लेटर दिखाते हुए बताया था ये सारा सेंसेटिव मटेरियल मेरे पास है महाराश्ट्र में करोड़ो रुपे का तबादला घोटाला हुआ है और इसके कागजाद मैं केंद्रे ग्रह सचीव जी को सौप रहा हूँ उसी दिन मैंने उनको सौप था उसके बाद उससे बोखलाए हुई सरकार ने एक गुना दाखिल किया के कागज बाहर कैसे गए और उस सिलसिले में आज मेरे पास मेरा स्टेट्मेंट रेकॉर्ड करने टीम आई थी मैंने उस टीम को सारा जवाब दिया है इससे पहले उन्होंने मुझे एक क्वेश्चनायर भेजा था लेकिन आज जो टीम आई थी उसने उस क्वेश्चनायर की जगह जो क्वेश्चनायर बिल्कुल एक साक्षी की तरह था उसकी जगह एक ऐसे क्वेश्चनायर को लेकर वो आए थे कि जिसमें उनका मनसुबा मानो मैंने ही ओफिशियल सिक्रेट एट का उलंगन किया हो और मैं ही आरोपी हूँ इस प्रकार के सवाल मुझसे पुछे गए लेकिन मैंने सारे सवालों का जवाब दिया है और मैंने उनको साब बताया है कि मैंने कागजात ये प्रेस को नहीं दिया है मैंने प्रेस में अनौंस करके कॉंपेटेंट अथोरिटी को दिया है राज्य सरकार के पास 6 मैने तक घोटाले के रिपोर्ट था उसको दबाकर राज्य सरकार बैठी थी मैंने उस रिपोर्ट को बाहर निकाला तो बाहर निकलने के बाद मैं उसको राज्य सरकार को तो सौप नहीं सकता था क्योंकि वोई घोटाले पास थे इसलिए और चुकि उ सचीव को सोपी और इसलिए इसमें ऑफिशल सिक्रेट एक का समन्य नहीं आता उल्टा मैं तो विपक्ष का नेता हूँ मुझे तो प्रोटेक्शन है ही बावजूर उसे एक सामान्य नागरिक के तौर पर भी विसल ब्लोर्स प्रोटेक्शन एक्ट के तहत मैं विसल ब्लोर इस घोटाले के उपर जिसमें करोड़ो रुपए तबादले के लिए लिए गए और मैंने उनको ये भी कहा कि अगर सरकार को या पुलिस को ऐसा लगता है कि कोई सिक्रेट डॉक्यमेंट बहार गये है तो उन्होंने कारवाई मंत्री नवाब मलिक पर करनी चाहिए क्योंकि ट्रांस्क्रिप्ट जो मैंने केंद्रिय ग्रह से चुको सौपी थी उनको पत्रकारों को उसी दिन देने वाले मंत्री नवाब मलिक थे और उनके साथ एक और दो मंत्री थे इसलिए मैंने बहुत स्पश्चपदों में सारी चीजों का जवाब दिया है मुझे ये लगता है कि जिस प्रकार की बाते मैं लगातार सदन में उठा रहा हूँ जिस प्रकार से सरकार के मंत्री की दाउद के गुरुगों के साथ हिस्सेदारी मैंने दिखाई जिस प्रकार से सरकार के विपक्ष को केसेस में फसाने के शड़यंत्र को मैंने ध्वस्त किया इससे बोखलाई हुई सरकार यह मानती है कि इस प्रकार का नोटिस देकर मुझे दबाओं में वो ला सकेगी मैं तो जनता का काम कर रहा हूं मैं तो वरष्टाचार को बाहर निकाल रहा हूं मैं किसी भी दबाओं में आने वाला नहीं हूं मैं यह काम करता ही रहूँगा यह काम जारी रहेगा संजे राउत का ये त्वीट करके उन्होंने थोड़ी देर पहले कहा है कि राजी सरकार जब इस मामले की जाच कर रही है कानून के लिए सब कोई बराबर है तो उस्ताज करने के लिए कुछ नेताओं से संपर किया जा रहा है तो डर क्यूं रहे हैं सच बताने के लिए मैं उनको पूछना चाहता है मैंने तो खुले मन से बोला कि मैं जाने को तियार हूं संजे रहु शंon शना मत्यों डर दर कर प्रेस कॉन्फरन Śास करते हैं समय मैंने तो कहा कि अने को तैयार हूं बुलाओ जहां बुलाना चाहते हो उनमें है हिम्मत यह बोलने की नहीं है वो तो प्रिसकत है मुझे क्यों बुला है मुझे क्यों बुला है क्यों बुला है